तार्जू नाइन ग्रूप आम लोगों को अपनी जिन्दगी से केमिकल यूप्त खानपान को कम करने के लिए जागरू कर रहा है जिसके तहत रविवार को सिक्टरफोर खिलाई में एक सेमिनार का आईजन प्याग्या इसमें हजारों लोग शामिल हुए और उन्होंने अपने जीवन में बढ़ते केमिकल के उपियोग को जाना आज के इस जीवन में हर इंसान अपने इर्दगिर्द किसी ना किसी केमिकल से घिरा हुआ है यहां तक कि अपने खानपान में भी बहुतायात मातरा में केमिकल का उपियोग कर रहा है इनी केमिकल भरी लाइफ से निजात दिलाने का बिड़ा दार जो नाइन गुरूप ने उठाया है और आम जन मानस को इसके प्रती लगातार जागरू करते हुए कार्य भी कर रहा है इस संस्थान द्वारा हर चीज को एक आम इनसान अपने रोज मररा की दिन चरिया में खान पान में शामिल करता है उन सभी चीजों का केमिकल रहित निर्मान किया जा रहा है रहिवार को इस संस्थान का एक सेमिनार सिक्टरफूर भिराई में आईजित किया गया जहां अनिर्प्रदेश और जीलों से आए अतीथियों का सवरप्रथम स्वागत सम्मान किया गया ततपस्चात अतीथियों ने अपने उद्वोधन के माध्यम से उपरसित जन समुदाय को तीस तरह केमिकल मुक्त जीवन जिया जाए इसकी जानकारिया दी इस पूरे 36 गड़ की धरा से 100% हम लोग करेंगे और आज आज आप सब का सहियोग और उस सहियोग के माध्यम से इस जनरी को हम लेगे जिसका मिशन है कि हिंदुस्तान की जितनी भी लोग आज केमिकल से बुड़े हुए हैं अगर आप देखेंगे आज से 40 साल पचास साल पहले इंडिया को अगर आप देखेंगे आज से 40 साल पचास साल पहले इंडिया के अंदर कितने हास्पिटल थे और आज हर सहर में हास्पिटल की यह आलम है कि होटल से कहीं भूशुरत हास्पिटल भी हैं मतलब बीमारी की संख्या बहुत और बीमार बहुत हुए हैं इसका कहीं नहीं कि इसे कारण यह है कि हम प्रकृति से दूर होते जाने हैं। सारी कंपनियां बीमारी पे काम कर रही हैं, लेकिन डाज़व नाइन जिस हम की हम बात कर रहे हैं, जिस कंपनिसन पे हम लगे हुए हैं, वह आपको प्रकुति से जोड़ती हैं, हम बीमारी पे काम नहीं करते हैं, हम बीमार ना हो पिस पर काम करते हैं, तो हम अज के समय में अ में ॥। पाष्र और आड़र्ट पाहिए है। । १॥ भूज॥ उसके पीछे करें जैसे विख्तिंटी होती दाड़िति कारड में पाणलता है। अधार रween में tenac है वैसे हर पोड़क के ऊपर भी उसके पीछे लिखा हुआ है गवर्मेंट ने कहा है कि आप लिखके दीजिए तो हर पोड़क के पीछे लिखा है कि इस पोड़क के अंदर क्या डला है लेकिन आम इंसान सिर्फ ऐसे ही अड़ोटाइजमेंट देखता है पेपर में आड ही है इसकी पैकिंग कैसी है इसकी पैकिंग बाद में नेचर को नुकसान तो नहीं पहुचाती है ठीक है अज हर मनुष्टि के खान पान की हर वस्तु में केमिकल का उपयोग धडलले से किया जा रहा है यहां तक कि किसानों द्वारा उगाए गए अनाजों में पढ़ने व रासाइनिक हो चली है और इन रासाइनिक खादों की उपयोग से कम लागत में ज़ादा मुनाफ़ा कमाने की लालच में आम जागरिकों की जिंदगी से खिलवार किया जा रहा है जिसे समझना हमें बहुत आवशक है और अपनी बहतर स्वास्ते के लिए केमिकल यूक्त खाद पदार्थों का बहिशकार करती हुए केमिकल मुक्त खाद पदार्थों का उपयोग करना अति आवशक हो गया है ग्रेंड एसी निउस के लिए संतो शर्मा की रिपोर्ट